हेलो एवरिवन मैं हूँ शिरीश और आप देख रहे हैं बोन साय एंड गाडनिंग जोन और आज के इस वीडियो में मैं आपको बीज से उगाए हुए आम के पौधे में स्टोन ग्राफ्टिंग करना सिखाने वाला हूँ जिसे गुठली कलम भी कहते हैं मैं आपको दो ग्रा वो भी अपडेट्स के साथ स्टोन ग्राफ्टिंग क्या होती है ग्राफ्टिंग क्यों फेल हो जाती है 100% सक्सेस्फुल ग्राफ्टिंग के लिए क्या करना चाहिए और कैसे आप स्टोन ग्राफ्टिंग से तयार पौधे को गमले में उगा कर दो तीन साल में धेर सारे आम पा सकते हैं तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों आपने नर्सरी में अक्सर देखा होगा कि छोटे आम के पौधों में भी आम आ रहे होते हैं असल में इन पौधों को स्टोन ग्राफ्टिंग टेकनिक से उगाया जाता है बीच से उगाय हुए आम के पेड़ को फल देने लायक मेचौर होने में 5 साल या कभी कभी उससे भी ज्यादा टाइम लग सकता है लेकिन स्टोन ग्राफ्टिंग की जाए तो पौधा 1.5 दो साल में ही आम के बड़े पेड़ की तरह फल देने लगेगा क्योंकि असल में ये बड़े फलदार पेड़ का ही आइडेंटिकल क्लोन बन गया होता है ये एक महीने पुराने आम के पौधे हैं जिनने मैंने बीच से उगाया है बीच से उगाने के लिए आप किसी भी किस्म के आम की गुठली को साफ करके कुछ टिशू पेपर्स या किचिन टॉवल में पानी में भीगो कर इसमें गुठली को लपेट कर जिप लॉक बाउच में रखकर सील करके रख दीजिए अब इसे किसी ब्राइट लोकेशन में रखना है आठ दस दिन में सीड्स जर्मिनेट हो जाएंगे 50% वर्मी कंपोस्ट और 50% कोको पीट को मिलाकर सीट को लगा दीजिए लाइट वेट सॉयल मिक्स में पौधा जल्दी होगेगा और स्टोन ग्राफ्टिंग के लिए बिना रूट्स डेमेज किये पौधा निकालना भी बहुत आसान होगा 15 दिनों बाद आम का छोटा सा पौधा निकलाया है एक महिने बाद पौधे स्टोन ग्राफ्टिंग के लिए तैयार हो गए है इन्हें मैंने मिट्टी से बाहर निकालकर पानी में रखाए ताकि जणे सूखे नहीं स्टोन ग्राफ्टिंग या कलम बादना ऐसी टेकनिक है जिसमें सीट से उगाय हुए पौधे के निचले हिस्से याने रूट स्टॉक में फल देने वाले बड़े मेचॉर ट्री से सायन याने कलम काट कर जोड़ दिया जाता है अब मैं इसमें सिंगल स्टोन ग्राफ्टिंग करने जा रहा हूँ इसके लिए आपको चाहिए ग्राफ्टिंग टेप, शार्प पूरूनर, तेज धारदार ब्लेड, सायन के लिए अच्छी वेराइटी के आम की कटिंग और एक डेड़ महीने पुराने बीच से उगाय हुए आम के पौधे दोस्तों मेरे घर से कुछ दूरी पर एक आम का बगीचा है जहां से मैं सायन के लिए केसर वेराइटी के आम की कटिंग लेकर आया हूँ इस तरह की सौफ्ट वूड वाली पुरानी ब्रांच जिसमें एकदम डार्क ग्रीन पतिया हों और उपर से इस तरह की बड्स आ रही हों इस तरह की ब्रांचेस कलम के लिए बैस्ट होती है सही तरह का सायन लेंगे तो आपकी स्टोन ग्राफ्टिंग 100% सक्सेस्फुल होगी कलम ज्यादा मोटी नहीं होना चाहिए क्योंकि हमारा बीज वाला पौधा अभी छोटा है अब एक शार्प ब्लेट को डिसिन्फेक्ट कर ले ग्राफ्टिंग की सक्सेस के लिए कटर को सेनिटाइज करना बहुत जरूरी है नहीं तो इन्फेक्शन से ग्राफ्टिंग फेल हो सकती है अपने हाथों को भी सेनिटाइज कर लीजिए अब इसे 4-5 इंच उपर से स्टेरलाइज शार्प प्रूनर से कट कर लीजिए अब इसके एकदाम बीच में से 2 इंच नीचे तक कट लगाईए कटिंग से सारी पत्तियों को तोड़ लीजिए अब इसके दोनों तरफ से इस तरह से तिर्छा कट लगाईए ज्यान रहे कि कटे हुए हिस्से पर मिट्टी या गंदे हाथ न लगें वरना इन्फेक्शन के कारण ग्राफ्टिंग खराब भी हो सकती है कट उतना ही लंबा होना चाहिए जितना गेरा चीरा आपने पौधे में लगाया है जिससे दोनों आपस में फिट हो सके अब कलम को पौधे में अच्छी तरह से फसा दीजिए अब इसे ग्राफ्टिंग टेप या सैलो टेप से अच्छी तरह से टाइट बान दीजिए और नीचे से उपर तक कवर कर दीजिए अगर ग्राफ्टिंग वाला जोड जरा भी लूज रहेगा तो ग्राफ्टिंग खराब हो सकती है इसलिए इसे एकदम टाइटली लपेट कर वाटरप्रूफ कर दीजिए ग्राफ्टेट पार्ट पर हवा नहीं लगना चाहिए नहीं तो इस पर फंगस लग सकती है मैंने 50% गारडन की मिट्टी, 30% वर्मी कमपोस्ट और 20% रेत मिलाकर छोटे गमले में भर दिया है अब इसमें पौधे को इस तरह से लगाईए कि ग्राफ्टिंग वाला हिस्सा मिट्टी के उपर रहे अब मैं इसे एक पौली बैक से कवर कर दूँगा, इससे इसमें हुमिडिटी बनी रहेगी इसे नीचे से हलका सा बान लीजिए, टाइट नहीं बानना है ताकि इसमें थोड़ी बहुत हवा अंदर बार आजा सके इसमें अच्छी तरह से पानी देकर इसे शेड में रखना है हमारे पौले में फिलाल पतिया नहीं है, इसलिए ओवर वाटरिंग बिल्कुल नहीं करना है वरना ओवर वाटरिंग के कारण रूट रोट हो सकता है और हमारी ग्राफ्टिंग फेल भी हो सकती है पानी तभी देना है जब उपर के मिट्टी चूने पर सूखी मैसूस हो दोस्तों ये है रिजल्ट 29 दिनों बाद का अब इसका पौली बैग हटा कर देखते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं कि इसमें उपर की तरफ से छोटी छोटी पतिया निकल आई हैं जिसका मतला में हमारी ग्राफ्टिंग सक्सेस्फुल हो गई है अब इस पौली बैग को हटा कर इसे ऐसी जगा रखूँगा जहां इसे हलकी हलकी इनडारेक्ट फिल्टर्ड सनलाइट मिले क्योंकि अभी पतिया नाजुक हैं तो इसे धूप में नहीं रख सकते हैं 40 दिन बाद पतियां बड़ी बड़ी हो गई हैं और हमारी स्टोन ग्राफ्टिंग अप एस्टेबलिश हो गई है ध्यान रहे कि अभी इस पर से ग्राफ्टिंग टेप नहीं हटाना है दो दिन महीने बाद जब ग्राफ्टिंग वाले हिस्से में अच्छी तरह से यूनियन हो जाए और धेर सारी नई पतिया निगल आएं तब आप इसे हटा सकते हैं दोस्तों अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ डबल स्टोन ग्राफ्टिंग का तरीका डबल स्टोन ग्राफ्टिंग में सक्सस के चांसे सिंगल स्टोन ग्राफ्टिंग से ज्यादा होते हैं और इसका पेड़ भी जल्दी बड़ा होता है क्योंकि इसमें एक कलम को दो आम के पौदों के साथ ग्राफ्ट किया गया होता है इसके लिए आपको आम के एक डेल महीने पुराने दो सीडलिंग्स लेने होंगे डबल ग्राफ्टिंग के लिए मैं दशेरी आम वराइटी की कलम ले रहा हूँ अब दोनों सीड ग्रोन प्लांट्स के उपर के हिस्से को बराबर साइज में कट कर दीजिए अब इस तरह से दोनों में 2.5 इंच लंबा तिर्शा कट लगाईए इस काम को ज़रा ध्यान से कीजिए जल्दबाजी नहीं करना है अब सायन को भी दोनों साइट से इसी तरह से तिर्शा कट कर लीजिए सीडलिंग के बराबरी कट लगाना है अब दोनों सीड ग्रोन पौधों के कट्स को कलम के कट्स के ठीक उपर लगा कर ग्राफ्टिंग टेप या सेलो टेप से टाइटली बान कर कवर कर दीजिए पौली बैक से इसे कवर कर दीजिए और शेड में रखी लगाना है दोस्तों 20 दिन बाद ही इसमें नई पतिया निकल आई हैं इसमें सिंगल स्टोन ग्राफ्टिंग के कंपेरेजन में जल्दी बड़्ज निकल कर आई हैं और इस तरह से हमारा डबल स्टोन ग्राफ्टिंग भी सक्सेस्फुली ग्रोव हो गया है डबल स्टोन ग्राफ्टिंग का हमारा प्लांट 32 दिनों का हो गया है और इसमें पतियां बड़ी बड़ी आने लगी है अब मैं इसे ऐसी जगह पर रखूँगा जाए इसे सुबा की 2-4 घंटे की दूप मिल सके मैं इसे इसी गंबले में 6 से लेकर 8 महिनों तक बड़ा करूँगा जब इसमें धेर सारी नई ब्रांचेज और पतियां निकल आएंगी तो मैं इसे 18 इंच के बड़े गंबले में ट्रांसफर कर दूँगा आप चाहें तो इसे जमीन में भी ट्रांसप्लांट कर सकते हैं जमीन में लगाने पर ये तेजी से बड़ा होगा और लगबग 1-2 साल के बाद ही इस पर धेर सारे फल आना शुरू हो जाएंगे अगर आपके पास जमीन नहीं है तो आप इसे इस तरह के बड़े प्लास्टिक कंटेनर में भी लगा सकते हैं बड़े कंटेनर में भी इस पर आम आएंगे दोस्तों ये आम का पेड़ 3 साल का है जिसे मैंने 24 इंच की फ्रूट क्रेट में लगाया हुआ है आप देख सकते हैं इस पर जबरज़स फ्रूटिंग हो रही है इसे मैंने ग्राफ्टिंग से हुगाया है इसकी ग्राफ्टिंग का वीडियो आपने जरूर देखा होगा अगर नहीं देखा हो तो उपर दिख रहे है आई बटन पर क्लिक कीजिए वीडियो का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिंट कमेंट में नीचे दे रहा हूँ अक्सर लोगों को ये कंफ्यूजन होता है कि आम का बीज और कलम क्या दोनों एक ही वेराइटी का होना जरूरी है या नहीं तो आप किसी भी किसम के आम की गुटली से पौदा उगा सकते हैं लेकिन आम हमेशा उसी वेराइटी का आएगा जिस वेराइटी के पेड की कलम या सायन आप इस पर ग्राफ्ट करेंगे आमकी ग्राफ्टिंग के पिछले वीडियो में कई व्यूवर्स ने मुझसे ये पुछा कि हमारी आमकी ग्राफ्टिंग बार-बार फेल हो जाती है दोस्तों ग्राफ्टिंग फेल होने के कई रीजन होते हैं जैसे fungus infection जो होता है गंदे या contaminated cutter या blade यूज़ करने से, गलत कलम लेने से, सही तरह से cut ना लगाने से, joint को loose बानने से, joint के बीच में पानी जाने या हवा लगने से, गलत मौसम में grafting करने से, या over watering के कारण, दोस्तो gardening से जुड़े आपके कोई भी सवाल आप मुझसे comment section में पूछ सकते हैं, आप मुझे instagram पर भी follow करके अपने issues पर मुझसे direct chat कर सकते हैं, instagram का link आपको pinned comment और description box में मिल जाएगा, और ये है आज का comment of the week, तो ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे comment करके जरूर बताएं, वीडियो पसंद आया हो तो इसे like और share करें, मेरे इस channel को please subscribe जरूर करें, नए नए वीडियो का notification सबसे पहले पाने के लिए bell icon को press करें, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, thanks for watching and keep on gardening!